हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम six lesson the bright sun के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों सन यानी कि सूरज आप सबने देखा है कितना चमकीला होता है, कितना ब्राइट होता है। तो अब यहाँ पर सन की सन बता रहा है अपने बारे में कि क्या क्या मुझमें चीज़ें हैं, मेरे से क्या क्या होता है। तो सन यहाँ पर सूरज बच्चों से बात कर रहा है और उनको अपना दोस्त बता रहा है और बोल रहा है I am the sun, मैं सन हूँ, सूरज हूँ। The bright yellow सन मतलब एकदम चमकीला पीले रंग का सूरज आपने देखा है ना, आसमान में होता है सुबह को। अब today I want to tell you, मैं अब, अब सूरज अपने बारे में कुछ मज़ेदार चीज़ें बताने जा रहा है बच्चों को। तो वो कहता है कि मुझे बहुत ही पक्का विश्वास है कि तुम कभी-कभी मेरे बारे में सोचते होंगे। सूरज ऐसे बोल रहा है बच्चों को कि तुम लोग कभी-कभी मेरे बारे में सोचते होंगे। आज मैं तुम्हारी सारे क्वेश्चंस को आंसर बता दूंगा। क्वेरीज मतलब तुम्हारे जितने भी डाउट्स हैं, क्वेश्चंस हैं, तुम्हारे मन में सवाल हैं मेरे बारे में, मैं उन सब के जवाब आज तुम्हें दे दूंगा। तो सूरज अब अपने बारे में बताना शुरू करते हैं। वो बोलते हैं मैं एक स्टार हूँ, एक तारा हूँ जो कि सोलर सिस्टम के सेंटर में है। सोलर सिस्टम क्या होता है बच्चों? जो जितने भी सब प्लेनेट होते हैं, सब ग्रह उपग्रह होते हैं, वो सब पृथ्वी के चार, सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाते रहते हैं। तो सूरज जो होता है सन, वो एकदम बीच में होता है, उन सब सबको मिलाकर ही सोलर सिस्टम बनता है। तो वो कह रहे हैं कि मैं सोलर सिस्टम के बीच में एक स्टार हूँ और मैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हूँ पृथ्वी पर जीवन के लिए। अगर सन नहीं होता तो पृथ्वी पर जीवन पॉसिबल ही नहीं था। और सन कह रहा है वो हमें प्रोवाइड करते, मतलब देते हैं, क्या क्या चीज़ देते हैं, एनर्जी देते हैं, ऊर्जा देते हैं, जिस जो हमारी जीवन को, जीवन में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। किसी भी ग्रह पर रहने के लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है। अब वो कहते हैं मेरी वजह से ही सारे मौसम होते हैं, सारी फसलें कटती हैं और सारे जो सोने उठने का पैटर्न है, जब रात को सूरज छिपता है तो रात होती है, रात को लोग सोते हैं, सूरज उदय होता है, निकलता है, सनराइज़ होता है तो सब लोग उठते हैं। तो यहाँ पर सन बता रहा है कि मेरी वजह से ही लोग सोते हैं, अगर रात ही नहीं होगी तो सारा दिन लोग काम ही करते रहेंगे। तो वो यही बोल रहे हैं कि मेरी वजह से रात और दिन होते हैं, मेरी वजह से ही मौसम चेंज होते हैं, फसलें पकती हैं, कटती हैं, तो मैं ही जीवन, पृथ्वी पर जो जीवन है वो मेरी वजह से ही पॉसिबल। अब वो अगली लाइन में बोल रहे हैं कि मैं I am the nearest star, कि मैं सबसे पास वाला स्टार हूँ पृथ्वी के, इसीलिए मैं हमेशा बड़ा दिखता हूँ और तुम्हें एकदम चमकीला दिखता हूँ। पृथ्वी जो होती है, अर्थ जो है, वो सन के चारों तरफ घूमती रहती है और मैं इतना बड़ा हूँ, पृथ्वी से बहुत ज़्यादा बड़ा हूँ। तो क्या तुम्हें पता है कि मैं, मतलब सन बोल रहा है कि, कि हमारे प्लेनेट यानी कि अर्थ से कितनी दूरी पर है। फिर सन बताता है कि मैं अप्रॉक्सीमेटली 150 मिलियन किलोमीटर दूर हूँ आपके प्लेनेट से, और तुम मेरे बिना मैं कितने साल पुराना हूँ मतलब मेरी एज कितनी है, तुम इस चीज़ का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। मैं तुम्हारे दादाजी, उनके बड़े उन, उनसे भी बड़े दादाजी से भी पुराना हूँ। तो मैं अब तुम्हें अपने बारे में एक सच बताता हूँ। यहाँ पर सन बोलता है कि मैं 4.5 बिलियन साल पुराना हूँ। तुम्हें पता है कि अर्थ का जो स्ट्रक्चर है मतलब पृथ्वी की जो बनावट है, वो अलग अलग परतों से, लेयर से मिलके बनी होती है। उसी तरह से सूरज की भी, सूरज भी क्या होता है अलग अलग तरह की लेयर से, परतों से बना होता है। पृथ्वी की तरह जैसे पृथ्वी तो अर्थ तो सॉलिड होती है, लेकिन जो सन होता है वो सिर्फ गैसियस होता है मतलब गैस से बना हुआ गोला होता है, जो कि पूरा का पूरा गैस ही उसके अंदर होती है और उसमें कोई भी सॉलिड सरफेस नहीं होती है। तो ज़्यादातर सन बोलता है कि अब आपके ज़्यादातर क्वेश्चंस के आंसर मैंने दे दिए होंगे और मुझे पता है कि मैं आ, कितना शक्तिशाली हूँ, मेरे बिना पृथ्वी पर जीवन संभव ही नहीं है, कोई लाइफ ही नहीं रह पाएगी अगर सन नहीं होगा तो। बहुत it would be so cold मतलब इतना ज़्यादा ठंडा हो जाएगा अगर सूरज नहीं होगा तो कोई भी उस ठंड में यहाँ पर जीवित नहीं रह पाएगा और तुम्हारा प्लेनेट जो है वो पूरी तरह से बर्फ़ की तरह जम जाएगा। और वो कहता है सूरज की मैं एक बड़े एंकर की तरह भी मेरा रोल है कि मैं क्या करते हैं वो कि जो और सारे प्लेनेट है, हमारा प्लेनेट है, उसको एक फिक्स्ड ऑर्बिट में, फिक्स्ड सर्किल में, पाथ में घूमते रहते हैं, वो सूरज की ग्रेविटी की वजह से होता है। अगर सूरज नहीं होगा तो अर्थ जो है वो यूनिवर्स से ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरह से वो कह रहे हैं कि मैं सोचता हूँ कि अब सन ने अपने बारे में हमें सब कुछ बता दिया है। I hope कि आपने मज़ा किया होगा ये बात समझ के, सूरज के बारे में इतनी बातें जान के। तो अब तुम देखोगे कि दूसरा दिन दूसरा चमकदार सूरज दिखता है, तो तुम्हें ये सब सवालों के जवाब पता होंगे सूरज के बारे में। तो आपको भी बच्चों मज़ा आया सन के बारे में ये सब बातें जान के कि सन कैसा होता है, किस कलर का होता है, पृथ्वी से कितनी दूर है और सन की वजह से ही पृथ्वी पर जीवन संभव है। तो आइए अब हम इसके कुछ एक्सरसाइज पार्ट करते हैं। How far is sun from the earth? कितने किलोमीटर दूर है? डेढ़ सौ मिलियन दूर kilometre. What is the age of sun? Four point five billion years. Sun also plays the role of a big anchor. तो इस तरह से बच्चों आप दिए हुए बाकी एक्सरसाइज भी कंप्लीट कर सकते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.